हेलो सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आ जाओ आ जाओ, स्वागत है आपका। तो आज हम क्या करेंगे, आज हम जो हमारा बीएड फर्स्ट ईयर का बीएड फर्स्ट ईयर का पेपर थर्ड हम लोग कर रहे हैं। इसके अंदर यूनिट भी हमारी कौन सी चल रही है, थर्ड, ठीक। और इसके अंदर आज हम क्या करने वाले हैं, आईसीटी। आज इसके अंदर हम लोग क्या करने वाले हैं, आईसीटी को करने वाले हैं। आईसीटी माना इंफॉर्मेशन, आईसीटी की फुल फॉर्म क्या होती है, information and communication technology, communication technology, ठीक है ना। Information and communication technology ICT को आज हम लोग पढ़ेंगे, ठीक। तो ये कहता है कि जो आईसीटी है ये कॉन्सेप्ट क्या है, क्या होता है आईसीटी, पहले इसके बारे में हम लोग जानते हैं कि इंफॉर्मेशन एंड जो कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है वो आखिर है क्या। तो देखिए, सूचना के आदान प्रदान करने को, सूचनाओं का जब आदान प्रदान करना होता है तो उसके अंदर आईसीटी ने एक क्रांतिकारी भूमिका निभाई है। जब सूचनाओं का आदान प्रदान करना होता है तो इसके अंदर आईसीटी ने एक क्रांतिकारी भूमिका का निर्वहन किया है। इसके द्वारा जितनी भी सूचनाएं हैं जो अलग-अलग क्षेत्रों से संबंधित होती है उनको हम एक साथ बैठे-बैठे प्राप्त कर सकते हैं। मतलब कोई भी किसी भी क्षेत्र से कोई भी सूचना हो, कोई राजनीतिक हो, कोई समाज के बारे में कोई सूचना हो, है ना, कोई आर्थिक क्षेत्र से आई हो, कोई धार्मिक क्षेत्र से हो, चाहे किसी भी क्षेत्र से कोई भी सूचना आ जाए उसको हम आईसीटी के द्वारा अपने स्थान पर, अपने घर पर या जहां भी हमारा कार्यस्थल है वहां पर हम बैठे-बैठे प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। फिर आगे कहता है कि यह श्रम, समय एवं कागजी कार्य में बचत करता है। यह मेहनत की भी बचत होती है, समय की भी बचत होती है और जितने भी कागजी काम हैं उनके अंदर क्या होती है, बचत होती है। ये जो आईसीटी है यह स्थानीय संस्कृति और इसके प्रबंधन और आकार के आधार पर काम करती है। आईसीटी काम कैसे करती है कि जो स्थानीय संस्कृति होती है इसका प्रबंध कैसे किया जाता है, इसका आकार क्या है, इसके आधार पर काम करती है। फिर देखो, जो आईसीटी का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ के ऊपर, प्रबंध के ऊपर और उपलब्ध जितना भी हमारे पास उपलब्ध साधन है इनके आधार पर अलग-अलग हो सकती है, ठीक है ना। आईसीटी की जो अवधारणा है वो समझ के आधार पर या फिर हम कैसा प्रबंध करते हैं उसका, या हमारे पास क्या-क्या उपलब्ध टेक्निक्स है, इनके आधार पर अलग-अलग हो सकती है। सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी किसी काम को करने में प्रयोग होने वाले जितने भी उपकरण हैं, जितने भी यंत्र हैं, उनका क्या है, एक संग्रह है। जैसे प्रकाशक है, लेन देन की प्रक्रिया है या जो वस्तुओं का वितरण है, ये सभी इसके अंदर आ जाते हैं। फिर देखो कि ये जो आईसीटी है, इस पर काम करने के लिए जो कार्यशाला है उसकी आवश्यकता होती है। किसकी आवश्यकता होती है? कार्यशाला की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। उसके बाद देखो जहां पर इससे संबंधित काम किए जाते हैं, यानी कि इसके लिए वर्कशॉप चाहिए। इसके लिए हमें क्या चाहिए? एक वर्कशॉप चाहिए, कार्यशाला चाहिए आईसीटी के लिए, जहां पर इससे संबंधित अनेक जो काम है वो किए जाते हैं। तो उपकरणों को इकट्ठा करना, यानी कि प्रबंधन के जो तत्व हैं, मंत्र हैं, सेवाएं हैं, उनका व्यवहार है, उनमें सूचनाओं के संग्रह करना और उनको साझा करने के लिए ये किया जाता है। ये कहता है कि जितने भी हमारे पास उपकरण होंगे ना, उनको इकट्ठा करके फिर हम क्या करेंगे, सूचनाओं का संग्रह करेंगे, उसके प्रोसेस को आगे चलाएंगे और लोगों से उसका विचार क्या करेंगे, साझा करेंगे विचारों को। जो आईसीटी है इसका उपयोग सीखने को सक्षम बनाता है। जो बच्चा सीखना चाहता है तो सीखने को क्या बनाता है, सक्षम बनाता है, समस्या का समाधान करता है और जो उच्च सहयोगी चिंतन है उसके अंदर भी इसका विस्तृत रूप से प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार जो सूचना और संप्रेषण तकनीकी है ना, इसका प्रयोग सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए किया जाता है। जितना भी हमारे पास जो आईसीटी का जो प्रोग्राम हम चलाएंगे, इसका प्रयोग क्यों किया जाएगा, सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए किया जाएगा। फिर क्या बताया, इसके लिए हमारे पास एक कार्यशाला होनी चाहिए, वर्कशॉप होनी चाहिए। वर्कशॉप में इसके लिए उपकरण होने चाहिए। उन उपकरणों के माध्यम से हम जो सूचनाओं का आदान प्रदान है वो करेंगे, हम दूसरों से बातों को साझा करेंगे, ठीक है ना, इनके प्रयोग के द्वारा। उसके बाद सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी यानी कि आईसीटी का अर्थ क्या है और इसकी परिभाषा क्या है। पहले हमने आईसीटी के कॉन्सेप्ट को समझा, पहले हमने इसके कॉन्सेप्ट को समझा। अब हम क्या समझेंगे कि इसका अर्थ क्या है और इसकी जो परिभाषाएं हैं वो क्या-क्या हैं। तो जो मनुष्य है प्रत्यक्ष रूप से और अप्रत्यक्ष दोनों तरीकों से ज्ञान प्राप्त कर सकता है, है ना। डायरेक्ट भी ज्ञान प्राप्त कर सकता है और जो इनडायरेक्ट है ना वो भी मनुष्य ज्ञान प्राप्त कर सकता है। फिर जब भी कभी किसी कारण से कोई विद्यार्थी डायरेक्ट ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकता, भाई कोई भी कारण हो और कोई विद्यार्थी अगर डायरेक्ट ज्ञान प्राप्त नहीं कर सकता तो ऐसी स्थिति में वह अप्रत्यक्ष रूप से ज्ञान प्राप्त करता है, ठीक है ना। ऐसी स्थिति में वह अप्रत्यक्ष रूप से इनडायरेक्ट ज्ञान प्राप्त कर लेता है। जैसे कई बार क्या होता है कि कोई जो बच्चा है, कोई विद्यार्थी है, वो पढ़ने के लिए टीचर के पास नहीं जाता ऑफलाइन, यानी कि टीचर के आमने सामने बैठकर वो ज्ञान को प्राप्त नहीं कर सकता। तो फिर वो ज्ञान को प्राप्त क्या करेगा, इनडायरेक्ट वे में करेगा, अप्रत्यक्ष रूप से वो ज्ञान को प्राप्त करेगा। क्योंकि बालक को ज्ञान लेना है, ज्ञान प्राप्त करना है बालक को, इसके लिए वो क्या करेगा, अप्रत्यक्ष रूप का चुनाव करेगा।
तो अप्रत्यक्ष ढंग से जो ज्ञान प्राप्त करने के कई माध्यम हो सकते हैं, जैसे किसी व्यक्ति से पूछकर, किताबों से, पत्र पत्रिका के माध्यम से, चित्र के माध्यम से, है ना। किसी व्यक्ति से पूछ लेगा कि बताओ इसके अंदर क्या होता है, किताबों से प्राप्त कर लेगा, पत्र और पत्रिकाओं के माध्यम से कर लेगा, है ना, और चित्रों के माध्यम से कर लेगा कि जो चित्र हैं हमारे हमारे सामने किसी चीज का, उस चित्र के माध्यम से। जैसे बच्चे को समझना है किसी भी टॉपिक को, उसका जो चित्र है वो ध्यान से देख लेगा और उसके अंदर समझ लेगा इसके अंदर क्या है और क्या नहीं। फिर फोटोग्राफ के माध्यम से या फिल्म देखकर या वीडियो को रेडियो से, टेप से, कंप्यूटर से, ये सारे ज्ञान प्राप्त करने के इनडायरेक्ट तरीके हैं, ठीक है ना, इनडायरेक्ट तरीके हैं ज्ञान को प्राप्त करने के। डायरेक्ट तरीका कौन सा हो गया कि जब विद्यार्थी अध्यापक के सामने बैठता है, ये तो डायरेक्ट तरीका है कि जब अध्यापक के सामने विद्यार्थी बैठकर ज्ञान प्राप्त करता है तो ये तो डायरेक्ट तरीका है। लेकिन इनडायरेक्ट वे कौन सा होता है कि जब विद्यार्थी जो ज्ञान को प्राप्त करता है ना, वो रेडियो से, टेप रिकॉर्ड से, कंप्यूटर से, इनसे ज्ञान प्राप्त करेगा। फिर उपयुक्त माध्यमों से, ये जो माध्यम है इनसे सूचना के आधार पर विद्यार्थी अगर किसी व्यक्ति, कोई स्थान या वस्तु विशेष के बारे में जानने का प्रयास करता है, ठीक है ना, कौन कौन से तरीके बताए, किसी व्यक्ति से पूछ लेगा, किताबों से, पत्र पत्रिकाओं से, ये इनडायरेक्ट वे बताया एक ज्ञान प्राप्त करने का। इनके माध्यमों से सूचना के आधार पर जो विद्यार्थी है वो किसी व्यक्ति, स्थान या वस्तु के बारे में जानने का प्रयास करता है। जितने भी सूचना के माध्यम हो उन सभी से ठीक प्रकार से सूचना प्राप्त करना और सूचना का ठीक समय पर प्रयोग करना। ये कहते हैं ये सभी जितने भी सूचना के माध्यम हैं, जितने भी हमने अभी सूचना के माध्यम पढ़े, उन सभी से ठीक प्रकार से हम सूचना प्राप्त करें और सूचना का ठीक समय पर प्रयोग करें। जो हमने प्राप्त किया है उनका ठीक समय पर हम क्या करें, प्रयोग करें उनका। तो इससे व्यक्ति को सूचनाएं जो प्राप्त भी कर लेगा, उनको इकट्ठा भी कर लेगा और जब उसे आवश्यकता होगी तो इनका प्रयोग भी कर लेगा। इनसे सूचनाएं प्राप्त कर लेगा, इकट्ठा कर लेगा और जब भी उसको आवश्यकता होगी वो इसका प्रयोग भी कर लेगा। तो इस प्रकार की ये जो बातें हैं ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कहलाती है, है ना। ये क्या कहलाती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कहलाती है। परंतु सूचना को प्राप्त करना और उसका उपयोग करना वो तभी संभव है जब इसके अंदर संप्रेषण की भी कला हो, यानी कि कम्युनिकेशन स्किल भी हो। अगर आईटी की बात करें, आईटी, तो आईटी का मतलब क्या है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये आईटी कहलाती है, ठीक है। लेकिन अगर इसके अंदर हम लोग कम्युनिकेशन को ऐड नहीं करेंगे, अगर इसको हम कम्युनिकेशन को ऐड नहीं करेंगे तो ये हमारा सफल नहीं हो सकता।
हमें इसके अंदर इंफॉर्मेशन को भी ऐड करना है और कम्युनिकेशन को भी ऐड करना है। इसलिए जो संप्रेषण है, कम्युनिकेशन है, जो एक कम्युनिकेशन की प्रक्रिया होती है, यह द्विमार्गी प्रक्रिया है, टू वे प्रोसेस है, ये एक मार्गी नहीं है। यह कैसी प्रक्रिया है जो कि एक द्विमार्गी प्रक्रिया है। संप्रेषण की सहायता से हम अपने विचारों को, सूचना को, मान्यताओं को और जानकारी को दूसरों के साथ बांटते हैं, ठीक है ना। कम्युनिकेशन की सहायता से होता है ना ये सब। अगर हम आपस के अंदर बातचीत नहीं करेंगे तो हम लोग ना तो किसी को ज्ञान दे सकते हैं, ना किसी से ज्ञान ले सकते हैं, ठीक। तो संप्रेषण की सहायता से ही अपने विचारों को, सूचनाओं को, जो हम, हम मानते हैं जिन बातों को, और जो बातें हमारे लिए बिल्कुल सही है या गलत हैं, हम उनको किस माध्यम से दूसरे को बताते हैं, संप्रेषण, संप्रेषण की सहायता से। संप्रेषण में यानी कि कम्युनिकेशन में सूचना के जो स्रोत हैं और सूचना प्राप्त करने वाले के जो मध्य है वो आदान प्रदान होता है। संप्रेषण में क्या होता है कि जितने भी हमारे सूचना के स्रोत हैं, रेडियो है, टीवी है, फोटोग्राफ है, चित्र है, कंप्यूटर है, है ना, और इनसे सूचना प्राप्त करने वाले के मध्य क्या होता है, विचारों का आदान प्रदान होता है, जिससे ज्ञान में क्या होती है, वृद्धि होती है। विचारों का आदान प्रदान होता है और इससे ज्ञान में क्या होती है, वृद्धि हो जाती है। फिर देखो ये कहता है कि इस प्रकार जो सूचना है और जो संप्रेषण है, दोनों को ही ज्ञान प्राप्त करने और ज्ञान को बढ़ाने का एक ढंग है, एक आवश्यकता है समझने की कि कैसे हम ज्ञान को बढ़ाएं या कैसे हम ज्ञान को समझें, ठीक है ना। ये कहता है एक आवश्यकता है ये समझने की कि कैसे तो हम ज्ञान को बढ़ाएं और कैसे हम ज्ञान को समझ लें। सूचना एवं संप्रेषण संबंधी जो काम है उसको ज्यादा कुशल बनाने के लिए नवीन तकनीकी अथवा विज्ञान की सहायता ली जाती है, ठीक है ना। ये कहता है कि कम्युनिकेशन और जो इंफॉर्मेशन है उससे संबंधित कोई भी काम हो, अगर उसके अंदर हम लोग ट्रेंड होना चाहते हैं, कुशल होना चाहते हैं, तो हमें नई नई टेक्निक्स और विज्ञान की सहायता लेनी चाहिए। इसे ही सूचना संप्रेषण तकनीकी कहा जाता है, इसे ही आईसीटी कहा जाता है, ठीक है ना। फिर से समझ लीजिए कि सूचना एवं संप्रेषण यानी कि इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन दोनों को ही ज्ञान प्राप्त करना और ज्ञान प्राप्ति के ढंग को जानना एवं समझने की आवश्यकता होती है, और इससे संबंधित कार्यों में ज़्यादा कुशल बनने के लिए नई तकनीकी और विज्ञान की सहायता ली जाती है। इसे ही सूचना संप्रेषण तकनीकी आईसीटी कहते हैं। सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी को स्पष्ट करने के लिए विद्वानों ने अपने क्या-क्या विचार दिए।
एस के दुबे बोल क्या कहते हैं, दो ही परिभाषा है, एक तो एस के दुबे की है और दूसरी आर के शर्मा की है। ये तो किसकी है, एस के दुबे की है और एक आर के शर्मा की है। तो दुबे जी क्या कहते हैं कि ये जो सूचना और जो संप्रेषण टेक, टेक्निक्स हैं, इनका मतलब संचार साधनों की व्यवस्था है और इनका कुशलता से संचालन करना है। दुबे ने क्या कहा कि जो सूचना और जो संप्रेषण तकनीकी है, इसका मतलब क्या है कि संचार के जितने भी साधन हैं उसको व्यवस्था की कुशल के कुशलतम संचालन से हैं, जो सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेज भेज देती हैं। जो सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर प्रेषित कर देती है, यानी कि भेज देती है, ठीक है ना। सूचना और जो संप्रेषण टेक्निक्स है उसका मतलब क्या है, जितने भी हमारे संचार के साधन है, रेडियो है, टीवी है, कंप्यूटर है, समाचार पत्र है, पत्रिकाएं हैं, जितने भी संचार के साधन हैं उनका कुशलता से संचालन करने में है, जो सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेज देती है। फिर आर के शर्मा जी क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि मेरे विचार में तो सूचना और जो संप्रेषण टेक्निक है उसका मतलब उन समस्त संचार साधनों के व्यवहारिक प्रयोग की ओर है। जितने भी संचार के साधन हैं उनके व्यवहारिक प्रयोग की ओर संकेत करता है, जो मानव के कल्याण के लिए और आवश्यकता को पूरा करने के लिए सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। इस प्रश्न की जो लैंग्वेज है वो थोड़ी, थोड़ी सी डिफिकल्ट है, लेकिन आपको परिभाषा तो एज it is याद करनी पड़ेगी, बाकी के अंदर हम लोग हेर फेर कर सकते हैं। तो शर्मा जी क्या कहते हैं कि इसका मतलब आईसीटी का मतलब क्या है कि जितने भी संचार के साधन हैं उनका प्रयोग किया जाए, व्यवहारिक प्रयोग हो, और मानव के कल्याण और आवश्यकता की पूर्ति के लिए सूचनाओं का आदान प्रदान हम करते हैं। मानव के कल्याण के लिए और आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए इनका आदान प्रदान होता है। तो इन परिभाषाओं के आधार पर हम कह सकते हैं कि जो आईसीटी है वो एक दूसरे से संबंधित है। जो सूचना और संप्रेषण है ना, जो इंफॉर्मेशन है, जो क्या इंफॉर्मेशन है और जो कम्युनिकेशन है वो एक दूसरे से क्या है, संबंधित है। क्योंकि सूचना के अभाव में संप्रेषण का कोई महत्व नहीं है। सूचना के अभाव में अगर हमें किसी बात की सूचना नहीं है तो उसके अभाव में हम लोग क्या आपस में बातचीत करेंगे। अगर हमें किसी बात की नॉलेज होगी, कोई इन्फॉर्मेशन होगी, तभी बातचीत आगे बढ़ेगी। तो सूचना के अभाव में संप्रेषण का कोई भी महत्व नहीं है और संप्रेषण के बिना सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं पहुंचा जाए, पहुंचाया जा सकता, ठीक है ना। और कम्युनिकेशन के बगैर, संप्रेषण के बगैर सूचनाओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर नहीं पहुंचाया जा सकता। इसलिए स्पष्ट है कि सूचना और संप्रेषण तकनीकी का आपस में गहरा संबंध है, ठीक है ना। इसे क्या स्पष्ट है कि सूचना और संप्रेषण तकनीकी का आपस में गहरा क्या है, संबंध है। ठीक, क्लियर है।
आ गया समझ में कि सूचना और संप्रेषण का एक दूसरे से संबंधित है, क्योंकि एक दूसरे के बिना, एक के बिना दूसरे का कोई महत्व नहीं है। अगर हम, हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं है तो संप्रेषण नहीं हो सकता, और यदि इंफॉर्मेशन है और संप्रेषण नहीं है तो भी बात नहीं बनेगी। फिर देखिए आगे बात कर लेते हैं कि इसकी प्रकृति क्या है, इसका नेचर क्या है, आईसीटी का नेचर क्या है, इसकी प्रकृति क्या है। तो ये शिक्षा में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर तकनीक के प्रयोग पर बल देता है, हार्डवेयर पर भी और सॉफ्टवेयर पर भी। आप हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को अच्छी तरह समझते हैं, ठीक है ना। हार्डवेयर को समझते हो ना, कंप्यूटर के हार्डवेयर कौन कौन से होते हैं जिसको आप छू सकते हो, टच कर सकते हो, है ना। आपका कीबोर्ड है, प्रिंटर है, या फिर जो आपका जितना भी जिसको आप माउस है आप टच कर सकते हो, वो सारा हार्डवेयर है। और जो आपको सूचना प्राप्त हो जाती है, जो आप डेटा उसके अंदर डालते हो, जो आउटपुट आता है, वो सारा सॉफ्टवेयर है। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर तकनीक के प्रयोग पर बल देता है। शैक्षिक सूचना एवं प्रसारण में यह वर्तमान समय की मांग है। कहते हैं कि शिक्षा के अंदर, शिक्षा के अंदर जो आईसीटी है ना, ये वर्तमान समय की मांग है। पहले क्या होता था कि अध्यापक बच्चे को पढ़ाता था, बस, ना तो आईसीटी की कोई जरूरत थी ना कुछ और, आईसीटी का कोई मतलब नहीं था पहले। लेकिन अब जो है ना, अब आईसीटी की जरूरत है आजकल की शिक्षा पद्धति में, ठीक है ना। आजकल की शिक्षा पद्धति में अब आईसीटी की क्या है, जरूरत है। आईसीटी कंप्यूटर तकनीक है, ये मुख्य रूप से तो कंप्यूटर की तकनीक होती है। आईसीटी किसकी तकनीक होती है? कंप्यूटर की, जिसमें उसके हार्डवेयर, हार्डवेयर क्या, जैसे पर्सनल कंप्यूटर है, इसके साथ जितने भी यंत्र जुड़े हुए हैं वो सारे कुछ इंटरनेट की क्रिया पर आधारित होते हैं। इसके माध्यम से शिक्षा संबंधी समस्त सूचनाएं हैं, चाहे वे स्थानीय हो चाहे वो विश्व की हो, उनका अध्ययन किया जा सकता है। कंप्यूटर के माध्यम से तो आप कर सकते हो ना, चाहे आपकी लोकल कोई सूचना है, आपके कोई शहर की है, राज्य की है, देश की है या विश्व की है, सभी सूचनाओं का आप क्या कर सकते हो, अध्ययन कर सकते हो, ठीक है ना। इसके माध्यम से जितनी भी सूचनाएं हैं आप सभी का अध्ययन कर सकते हो। जितना भी भंडारण है, जितना भी डेटा है जो आपने प्राप्त किया है, उसको आप ट्रांसफर भी कर सकते हो। जितना भी डेटा आपने प्राप्त किया है, डेटा कहाँ से, कंप्यूटर से जितना भी डेटा आपको मिला, आप क्या कर सकते हो, उसको अरेंज करके उसका ट्रांसफर कर सकते हो। ये तो बड़ी आसान बात है ना, समझने वाली कोई बात ही नहीं है कि आईसीटी क्या है। आईसीटी के अंदर हम लोग क्या करते हैं, कंप्यूटर तकनीक है, जितने भी इसके हार्डवेयर हैं, जितने भी कंप्यूटर यंत्र है, उसके साथ इंटरनेट जुड़ा होता है और हम हमारे लोकल या विश्व की कोई भी जो सूचना है वो प्राप्त कर सकते हैं, चाहे वो लोकल हो चाहे पूरे विश्व की हो। फिर हम क्या करेंगे, जो डेटा हमें मिलेगा उसको हम लोग अरेंज करेंगे और फिर उसका ट्रांसफर किया जा सकता है, स्थानांतरण किया जा सकता है। तो आईसीटी में जो मुख्य बात है ना, वो कंप्यूटर की होती है।
आईसीटी जो है वो शिक्षा से संबंधित सूचनाओं को प्राप्त करने और प्रदान करने का माध्यम है। आजकल की जो शिक्षा प्रणाली है ना, शिक्षा की व्यवस्था है, इसके अंदर आईसीटी का बड़ा महत्व है, है ना। पहले नहीं होता था, अब बड़ा महत्व है। तो शिक्षा के अंदर जितनी भी सूचनाएं हैं उनको प्राप्त भी कर सकते हैं और हम आगे उसको प्रदान भी कर सकते हैं, दूसरे को भी दे सकते हैं। फिर इसमें टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, पावर पॉइंट और सीडी रोम आदि तकनीकों का प्रयोग होता है। आपको पता है, आपने कंप्यूटर सभी बच्चों को आता है लगभग। इसमें टेलीकॉन्फ्रेंसिंग होती है, पावर पॉइंट होता है, सीडी रोम होता है। ये सारी जो टेक्निक्स है इसका प्रयोग करके जितनी भी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसको प्रभावशाली बनाया जा सकता है। यानी कि आज का युग जो है वो कंप्यूटर का युग है। आप कंप्यूटर के माध्यम से सीख सकते हो, जान सकते हो कंप्यूटर के माध्यम से कि शिक्षा के क्षेत्र में क्या-क्या नए-नए परिवर्तन हो रहे हैं, क्या-क्या चीज़ें नई-नई ऐड हो रही है, विश्व में क्या हो रहा है, हमारे राज्य में क्या हो रहा है, ये सब कुछ उसके अंदर ऐड होता है। उसके अंदर आप सब कुछ अपनी नॉलेज में ऐड कर सकते हो, ठीक। तो यह संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया के क्रियान्वयन में प्रयुक्त होता है। मतलब जितनी भी शैक्षिक प्रक्रिया है ना, उसके अंदर यह प्रयुक्त होता है। यह एक प्रकार का सहायक सामग्री है जो आपका कंप्यूटर है। जो आपका कंप्यूटर है वो एक प्रकार से शिक्षण सहायक सामग्री है जो छात्रों की समस्याओं को शीघ्र ही क्या कर देता है, उनका हल प्रस्तुत कर देता है। आपको कुछ भी नहीं आता मान लो किसी चीज के अंदर, तो आप कंप्यूटर की मदद ले सकते हो। कंप्यूटर आपको वो सारी नॉलेज दे देगा जो आपको चाहिए। तो ये जो जितने भी छात्रों की शिक्षा की समस्याएं आएंगी उसको शीघ्र उसका निदान, निदान का मतलब क्या होता है, कमियों को निकालना, तो कमियों को ये निकाल देता है। उसके बाद देखो कि सूचना एवं इसकी आवश्यकता क्या है और महत्व क्या है। आईसीटी की क्या तो आवश्यकता है और क्या इसका महत्व है आज के युग के अंदर। वैसे तो हम पढ़ ही चुके हैं क्या आवश्यकता है इसकी छात्रों के लिए, बाकी फिर भी आपको पॉइंट बनाने पड़ेंगे एग्जाम के अंदर, तो ये आप पॉइंट के अनुसार करोगे कि सूचना जो संप्रेषण है, ये जो तकनीक है, ये छात्र के लिए, टीचर के लिए और अन्य लोगों के लिए भी बड़ी महत्वपूर्ण है। ये टीचर के लिए भी बड़ी महत्वपूर्ण है। जब टीचर अपना लेसन तैयार करता है कि बच्चों को कल क्या पढ़ाना है, तो टीचर क्या करेगा, पहले पढ़कर पढ़ाएगा। यही तो है अध्यापन कार्य कि टीचर पहले खुद पढ़ता है फिर बच्चों को पढ़ाता है। तो टीचर क्या करेगा, पहले खुद कंप्यूटर पर पढ़ेगा, देखेगा कि भाई क्या-क्या इसके अंदर है, कल मैंने बच्चों को क्या-क्या नया डेटा बताना है, क्या-क्या बच्चों को नई बातें बतानी है। फिर छात्र के लिए उपयोगी है, टीचर के लिए उपयोगी है और अन्य लोगों के लिए भी बड़ी महत्वपूर्ण है। इसकी जो आवश्यकता है और जो महत्व है उसको हम कई प्रकार से स्पष्ट कर सकते हैं। जैसे शिक्षक और छात्रों को जितने भी तथ्य हैं और सूचनाएं हैं उनकी प्राप्ति होती है। इसके द्वारा जो शिक्षक है और जो छात्र हैं दोनों को सूचनाओं की प्राप्ति होती है। अभी भी बात की ना, छात्रों के लिए उपयोगी है और हाँ छात्रों के लिए भी और टीचर के लिए भी, दोनों के लिए उपयोगी है। दोनों को जितने भी फैक्ट्स हैं और जितने भी इंफॉर्मेशन है वो दोनों को प्राप्त होते हैं, ठीक। फिर जो कम्युनिकेशन टेक्निक्स हैं वो छात्रों को शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में ज़्यादा सक्रिय बनाती है कि जितना एक स्टूडेंट, जितना एक स्टूडेंट टीचर के साथ कम्युनिकेशन करेगा, जितनी बातें करेगा, वो अधिगम प्रक्रिया के अंदर उतना ही एक्टिव बनेगा, उतना ही मतलब चुस्त सक्रिय बोल सकते हो, सक्रिय बनेगा। इसके प्रयोग से छात्रों में सामाजिक गुणों का विकास होता है, ठीक है ना। इसके प्रयोग से, आईसीटी के प्रयोग से क्या होगा, छात्रों में सामाजिक गुणों का क्या होगा भाई, विकास हो जाएगा। इस टेक्निक के द्वारा जो शिक्षक है वो कक्षा में या पुस्तकालय में रहते हुए छात्र को संपूर्ण विश्व के बारे में जानकारी उपलब्ध कराने में सक्षम होता है, ठीक है ना। जैसे बच्चा क्या है, कक्षा में बैठा है या पुस्तकालय में है, शिक्षक क्या है, कक्षा में या पुस्तकालय में जो शिक्षक है वो रहते हुए छात्र को सारे विषयों की जानकारी दे देता है। फिर जो कम्युनिकेशन जो है उसके माध्यम से ही शिक्षण प्रक्रिया को पूर्ण किया जाना संभव है। अगर अध्यापक में और विद्यार्थी में कोई आपस में बातचीत नहीं होगी तो वो शिक्षण प्रक्रिया को पूरा नहीं हो सकती वहां पर। तो शिक्षण प्रक्रिया पूरी कब होती है, कम्युनिकेशन के माध्यम से। फिर कम्युनिकेशन जो है वो कक्षा शिक्षण की अंत्य प्रक्रिया का साधन है। जो कम्युनिकेशन है वो कक्षा के अंदर शिक्षण की जो अंत्य प्रक्रिया है ना उसका साधन होती है, ठीक है ना। संप्रेषण कम्युनिकेशन विकास की क्रिया का महत्वपूर्ण साधन है। ये तो कुछ पॉइंट है, ये तो आपको खुद को याद करने पड़ेंगे क्योंकि इनके अंदर कुछ नहीं है, बस छोटी छोटी तो बातें हैं कि कम्युनिकेशन से शिक्षण प्रक्रिया को पूरा किया जाता है, अंत्य प्रक्रिया का साधन है, संप्रेषण विकास की क्रिया का महत्वपूर्ण साधन है, ठीक है ना। संप्रेषण विकास की क्रिया का महत्वपूर्ण क्या है, साधन है। उसके बाद संप्रेषण विचारों में, भावनाओं में, मतों में आदि का आदान प्रदान करता है, ठीक है ना। जब हम किसी से बातचीत करेंगे, संप्रेषण करेंगे, किसी से क्या करेंगे, बातचीत करेंगे, तो हमारे विचार एक दूसरे को पता चलेंगे। हम अपने विचार दूसरों को बताएंगे, दूसरों के खुद समझते हैं, सुनते हैं, किस माध्यम से, संप्रेषण से, कम्युनिकेशन से। उसके बाद जो भावनाएं हैं हमारे मन की वो भी एक दूसरे को पता चलती है कम्युनिकेशन से ही। जो हमारे मत हैं, हमारे जो इच्छाएं हैं, विचार हैं, उनका आदान प्रदान होता है। फिर इसके माध्यम से व्यक्ति अपनी सूचना या संदेश को असंख्य लोगों तक पहुंचा सकता है। जैसे आपने कंप्यूटर के अंदर अपना कोई कुछ बना लिया है ना, अपना कोई फोल्डर ऐप जो भी है, और इसके माध्यम से आप एक बात को असंख्य लोगों तक, लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचा सकते हो।
फिर इस टेक्निक के द्वारा जो प्रौढ़ हैं या जो सतत और दूरस्थ शिक्षा है उनमें भी सुधार लाया जा सकता है। एक तो प्रौढ़ शिक्षा में, प्रौढ़ माना जो वृद्धों के लिए जो शिक्षा होती है, बूढ़े लोगों के लिए, उसके अंदर सतत क्या होता है, लगातार, और दूरस्थ क्या होता है, जो दूर बैठे हैं, जो पढ़ने के लिए विद्यालय में नहीं आ सकते। तो क्या कहती है हमारी शिक्षा प्रणाली कि जो अगर बच्चा पढ़ने के लिए विद्यालय तक ना आ सके, कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वो वृद्ध हो चाहे वो युवा हो, तो विद्यालय को उसके घर तक जाना चाहिए। मतलब इसी के लिए दूरस्थ शिक्षा, डिस्टेंस एजुकेशन की शुरुआत की गई थी। दूरस्थ शिक्षा की शुरुआत इसीलिए की गई थी कि अगर कोई विद्यालय में नहीं आ सकता तो विद्यालय को घर तक जाना चाहिए, क्योंकि शिक्षा जरूरी है, शिक्षित होना जरूरी है। तो दूरस्थ शिक्षा के अंदर और ये प्रौढ़ शिक्षा के अंदर इसमें सुधार लाया जा सकता है। फिर इस टेक्निक, ये जो आईसीटी है, इसकी सहायता से एक समय में ज़्यादा छात्रों को, ज़्यादा व्यक्तियों को सूचनाएं भेजी जा सकती है। अब आप कंप्यूटर से भेज रहे हो सूचना, तो आप कितनों को, चाहे लाखों करोड़ों लोगों को भेज दो, एक ही स्थान पर बैठे बैठे पूरे संसार के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। ये तो कॉमन सी बातें हैं और ये आपको लिखनी पड़ेगी एग्जाम के अंदर। घर बैठे बैठे सारे संसार के बारे में जानकारी मिल जाती है। आईसीटी जो है वो ज्ञान का जो ट्रांसफर करने वाली और प्राप्त करने में महत्वपूर्ण है। हस्तांतरण होता है ज्ञान का, है ना, ट्रांसफर होता है ज्ञान का और ज्ञान को प्राप्त भी करते हैं। फिर ये अद्यतन ज्ञान की वृद्धि में सहायक है लगातार, है ना, जो आधुनिक ज्ञान है। अद्यतन का मतलब क्या होता है, आधुनिक, जो आधुनिक, जो नया नया ज्ञान है ना, यानी कि क्या क्या परिवर्तन हो रहा है, नई नई बातें क्या क्या आ रही है ज्ञान के अंदर, शिक्षा के अंदर, समाज के अंदर, देश के अंदर क्या क्या नई बातें जुड़ रही है, उन सब के वृद्धि में सहायता करती है। तो ये क्या थी हमारी, ये हमारी जो है आवश्यकता थी और महत्व था। और हमने आवश्यकता लगभग कितनी की है, चौदह की। चौदह में से आप ये मानकर चलिए कि आपको दस तो लिखनी ही पड़ेंगी, और बिल्कुल आसान है, कुछ भी नहीं है। इनके अंदर वो बातें हैं जो हम हमेशा से जानते हैं। संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेज दिया, ज्ञान में वृद्धि हो गई, ठीक है ना। शिक्षक का भी सहायता करती है, छात्र की भी सहायता करती है, ठीक। प्रौढ़ शिक्षा के लिए भी जरूरी है, दूरस्थ शिक्षा के लिए भी ये सारा कुछ जरूरी है। फिर एक समय में ज़्यादा लोगों को दी जा सकती है एक जानकारी, ठीक। और जो बच्चे हैं इस तकनीक से पुस्तकालय में बैठे बैठे भी ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं। तो ये तो एक कॉमन सी बातें हैं, इनके अंदर ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं है कि आपको मुश्किल आएगी लिखने के अंदर, बिल्कुल आसान है, ठीक है। उसके बाद अगला देखिए, अच्छा आगे भी है, ये थोड़ा ज़्यादा है ये, चलो जी इनको भी एक बार पढ़ लेते हैं। तो पहले हमने चौदह की थी, अब देखो नंबर पंद्रह पर कि जो आईसीटी है वो त्वरित गति से, त्वरित माना तेज गति से, स्पीड से। त्वरित का मतलब क्या है, स्पीड।
स्पीड ज़्यादा होती है, हाथों हाथ इस गति से नहीं, गति का मतलब स्पीड, त्वरित का मतलब होता है कि तेज गति से, है ना, सूचनाओं का आदान प्रदान करती है, संपूर्ण शैक्षिक प्रक्रिया को संतुलित करती है। आप कंप्यूटर के माध्यम से कितनी स्पीड से सूचनाओं को भेज सकते हैं, अब ये भी हमको सबको पता है, अब ये क्या कोई नई बात थोड़ी ना है। उसके बाद ये पूरे विश्व की जानकारी को एक ही पटल पर, है ना, एक ही स्थान पर प्रदान करने में सक्षम है। तो ये बात तो पहले भी आ चुकी है अपनी, अब फिर दोबारा फिर आ गई, ये तो रिपीट बात हो गई ना, पहले भी आया कि पूरे विश्व का ज्ञान कर सकते हैं हम। छात्र के अंदर कौशल के विकास करती है, मूल्यांकन करती है और जो ये तकनीकी आधारित शिक्षा प्रदान करने में सहायता करती है। अब ये बात भी पहले आ चुकी कि छात्र के का विकास होता है, है ना, लेकिन एक नई बात ये लिख सकते हो कि छात्र का मूल्यांकन करती है। मूल्यांकन माना इवैल्यूएशन, मूल्यांकन को हम लोग इंग्लिश में इवैल्यूएशन बोलते हैं। बच्चे का मूल्यांकन कर देती है। अगर आपने एक साथ ढेरों बच्चों का मूल्यांकन करना हो तो आप कंप्यूटर की सहायता ले सकते हो। ऑनलाइन पेपर भी तो होते हैं, टेस्ट होते हैं ऑनलाइन। तो आप ऑनलाइन जब एग्जाम होता है, जैसे अब नेट का है, यूजीसी नेट का पेपर ऑनलाइन हो रहा है कुछ वर्षों से, तो एक साथ हजारों लाखों लोगों का टेस्ट लिया जा सकता है, मूल्यांकन किया जा सकता है आईसीटी के द्वारा। फिर विद्यार्थी केंद्रित शिक्षण वातावरण बनाता है, यानी कि आज की जो हमारी शिक्षा प्रणाली है ना, वो विद्यार्थी केंद्रित है। पहले की जो शिक्षा प्रणाली थी वो अध्यापक केंद्रित हुआ करती थी, यानी कि जितना भी शिक्षा का जितना भी प्रक्रियाएं थी वो अध्यापक के इर्द गिर्द घुमा करती थी। लेकिन आज जो हमारी प्रणाली है वो स्टूडेंट सेंटर्ड है, है ना, वो टीचर सेंटर्ड नहीं है। फिर इसके अंदर बच्चा सक्रिय रहता है, ऑनलाइन और सह अध्ययन में सहायक है, ठीक है ना। ऑनलाइन जब बच्चा होता है तो वो सक्रिय रहता है और साथ साथ में अन्य बातों का अध्ययन भी करता चलता है। छात्रों की गुणवत्ता में वृद्धि करती है, बिल्कुल आसान बात। फिर उसके बाद व्यवसायिक विकास के लिए भी सूचनाएं इकट्ठा होती है, आंकड़े हो जाते हैं, यानी कि बच्चा जो है किस व्यवसाय में जाना चाहता है, उसका विकास कैसे होगा, उसके लिए भी सूचनाएं, आंकड़े और अध्ययन सामग्री को प्रस्तुत करती है। फिर विभिन्न अध्ययन समूह से विचार विमर्श करती है, अपने अनुभवों को बांटती है और वाद विवाद के द्वारा भी निष्कर्ष निकालने में ये महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। ये अलग-अलग अध्ययन समूह, अलग-अलग अध्ययन का जो समूह है उसे विचार विमर्श करती है। जैसे कई बार आपस में ऑनलाइन ग्रुप बने होते हैं, ऑनलाइन क्या बने होते हैं, ग्रुप बने होते हैं, तो आपस के अंदर किसी बात के बारे में क्या करते हैं, विचार विमर्श करते हैं। जो ऑनलाइन जो ग्रुप होते हैं इनके अंदर विचार विमर्श करते हैं, अपने अनुभवों को बांटते हैं और आपस के अंदर डिबेट होती है, वाद विवाद होता है ना, आप टीवी के अंदर भी तो सुनते हो कि डिबेट होती है किसी बात के ऊपर, तो उसको निष्कर्ष प्राप्त करने में ये महत्वपूर्ण है। तो अब आपके पॉइंट हो गए जी बाईस, तो आप ये मान के चलो कि सोलह सत्रह पॉइंट लिख दोगे ना तो बल्ले बल्ले है। सोलह सत्रह पॉइंट में तो दो पेज भर जाएंगे, थोड़ा खुला खुला लिखना है ना, दो पेज भर जाएंगे सोलह सत्रह पॉइंट के अंदर। तो तो अब आईसीटी के अंदर कितना नंबर आएगा, सोलह नंबर का क्वेश्चन है सारा। पहला पहले आईसीटी के बारे में बताओगे, अर्थ बताओगे, कॉन्सेप्ट को क्लियर करोगे, उसके बाद इसकी परिभाषा कर दोगे। दो नहीं होती तो एक तो याद कर ही लेना, क्योंकि दोनों आसान है, सेम ही तो है, है क्या इसके अंदर। उसके बाद आप बताओगे कि इसकी आवश्यकता क्या है, इसका महत्व क्या है, और फिर हम बात कर रहे हैं ये सारी की सारी, ठीक है। उसके बाद देखो आगे चलते हैं, आगे है हमारा कि शिक्षण और अधिगम प्रक्रिया में इसका क्या महत्व है, ठीक है ना। आईसीटी का शिक्षण और अधिगम प्रक्रिया के अंदर क्या महत्व है। पहले हमने क्या पढ़ा कि आईसीटी होती क्या है। अब ये कह रहा है कि जो टीचिंग और लर्निंग होती है इसके अंदर आईसीटी क्या काम करती है। तो आज नई नई तकनीकों का बड़ी तेजी से प्रसार हो रहा है, है ना। आज विज्ञान का युग है, ज्ञान का युग है। ज्ञान को प्राप्त करने के लिए हमारे पास कई साधन होते हैं, जैसे अखबार है, किताब है, पत्र पत्रिकाएं हैं, है ना, या किसी से पूछ कर, ये सारी बातें हमारी आ चुकी हैं। इन सूचनाओं के द्वारा विद्यार्थी किसी विशेष वस्तु के बारे में, स्थान के बारे में या व्यक्ति के बारे में जान सकता है। सूचना के सभी माध्यम, जितने भी माध्यम हैं, उनसे हम सूचना प्राप्त कर सकते हैं, आंकड़े इकट्ठे कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, उनको इकट्ठा भी कर लेते हैं और जब जरूरी हो तो इनका प्रयोग भी कर लेते हैं। परंतु कम्युनिकेशन के बिना यह प्रक्रिया अधूरी है। यह बात हमारी सारी पहले आ चुकी है। हम अपनी सूचनाओं का स्थानांतरण करते हैं, है ना। सूचना तो हमारे पास है, लेकिन उसके लिए कम्युनिकेशन का होना जरूरी है। सूचनाओं का जो स्थानांतरण है, जो ट्रांसफर है, वो जरूरी है। कम्युनिकेशन है हमारे पास, सॉरी सूचना है हमारे पास, कम्युनिकेशन के द्वारा हम क्या करेंगे, इसका ट्रांसफर करेंगे। फिर बोलने वाले और सुनने वाले के मध्य सूचनाओं का आदान प्रदान होता है और ज्ञान में क्या होती है, वृद्धि होती है। सारी बातें पहले कर चुके हैं हम, ठीक है ना। तो ये देखो आगे बाकी ये सारी बातें हमारी आ चुकी, वही दुबे वाली दोबारा आ गई, ये सारी बातें हमारी आ चुकी हैं और ये अध्यापकों के लिए उपयोगी है। बस कुछ एक पॉइंट है यहाँ से जो हमने लेने हैं, बाकी ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं है, है ना। ये अध्यापकों के लिए उपयोगी है, ये मैंने आपको सारा समझा दिया कि अध्यापक के लिए बहुत उपयोगी होती है और अध्यापकों को शिक्षण में सहायता मिलती है। ये सारी बातें आपको मैं समझा चुकी हूँ, बस ये एक बार फिर से रिपीट हो गई। पहले बातें मैंने आपको, मैंने अपने तौर पर समझाई थी। अगर आप इसको एग्जाम के अंदर लिख कर आओगे तो आप इस तरह से लिखिए कि अध्यापकों के लिए ज़रूरी है, है ना, कि इस तकनीक के माध्यम से अध्यापकों को शिक्षण कार्य में सहायता मिलती है। वे जो पुस्तकें हैं और जो श्रव्य दृश्य सामग्री है इनका प्रयोग करने में क्या हो जाते हैं, समर्थ हो जाते हैं। और अध्यापक छात्रों को अपने अधिगम के लिए भी उपयोग करने में समर्थ बना सकते हैं। अरे अपने आप लिख दो ना, लिख देना, ये तो छात्रों के लिए उपयोगी है, ये छात्रों के लिए बड़ी उपयोगी है कि छात्रों को आत्म सुधार के लिए सूचना प्राप्त करने के अवसर मिलते हैं, उनकी जिज्ञासा और निर्माण की स्वाभाविक प्रवृत्ति होती है, आविष्कार करने की उनकी लालसा है वो भी संतुष्ट हो जाएगी, विवेकपूर्वक निर्णय ले सकेंगे। क्या लगेंगे, विवेकपूर्वक निर्णय ले सकेंगे, समस्या का समाधान करने की योग्यता आ जाएगी, ट्रेंड हो जाएंगे, व्यवहार में परिवर्तन आ जाएगा, ठीक है ना। फिर उनको ज्ञान होगा, समझ आएगी, उनके अंदर कौशलों का विकास होगा, उनकी रुचियां बढ़ेंगी, अभिवृत्तियां बढ़ेंगी, प्रशंसा की प्राप्ति होगी, ठीक है ना। और उन्हें शिक्षा के पाठ्य और पाठ्य सहायक क्षेत्रों से संबंधित सारा कुछ उनको मतलब शिक्षा का है वो इससे आ जाएगा। उसके बाद देखो शैक्षिक प्रशासकों और नियोजकों के लिए, जो शिक्षा का जो प्रशासन का आगे चलाते हैं कार्यभार, जो शिक्षा का जो प्रशासन चलाते हैं, शैक्षिक प्रशासक होते हैं, अरेंज करते हैं या जो नियोजन करते हैं, उनके लिए भी ये उपयोगी है। तो देखो उनको अपनी व्यावसायिक जिम्मेदारियां निभाने में सहायता मिलती है, है ना। अब जैसे कोई स्कूल है, किसी स्कूल के अंदर मान लो कोई स्कूल कमेटी जो है, कोई कमेटी बनी हुई है वो चला रही है, तो उसके अंदर सारा जो डेटा है वो रखना पड़ता है कंप्यूटर के अंदर। क्लर्क क्या करता है, सारा का सारा स्कूल का काम करता है, सारा का सारा जो डेटा है उसको भी रखना पड़ता है। तो ये उनको भी सहायता करती है स्कूल को चलाने से कि कितनी बच्चों की जो फीस है वो आ चुकी है, बच्चों के पेपर हैं वो कैसे और कब लेने हैं, कौन कौन से पेपर है, फिर बच्चों का जो रिजल्ट आ गया उसको भी स्टोर करके रखा जाता है, है ना। फिर देखो शिक्षा, शैक्षिक प्रशासन और नियोजन के क्षेत्र में भी पूरी जानकारी रहती है। तो ये जो है, जो संस्थान की जो कार्य प्रणाली है, जो कोई भी संस्था है जब वो चलाई जा रही है तो उसकी कार्य प्रणाली किस प्रकार की है, छात्र की क्या क्या उपलब्धियां रही। अभी बताया ना मैंने कि छात्रों का जो रिजल्ट है उसको स्टोर करके रखा जाएगा डेटा को। <clears throat> अध्यापक है और जो अन्य कर्मचारी है उनसे उनका भी आंकड़ा होगा कि कितना उनको वेतन दिया जा चुका है, कितना वेतन देना है, कब देना है, कौन सी तारीख को दिया गया था, ये सारी की सारी सूचनाएं उसके अंदर होती हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार ये जो हैं ये सभी की सहायता करती है, चाहे वो अध्यापक हो, चाहे वो छात्र हो या फिर अन्य कर्मचारी हो, ये सभी की सहायता करती है, ठीक है ना। सभी के क्या करती है सहायता, ये अच्छी तरह से करती है।
उसके बाद आगे कहता है कि ये परामर्शदाताओं के लिए भी उपयोगी है, यानी कि जो सलाह देने का, परामर्श देने का काम करते हैं, ये उनके लिए भी बड़ी उपयोगी है। तो जो समुदाय स्कूल के भीतर और स्कूल के बाहर काम करते हैं, उसके माध्यम से वे सूचना के अलग-अलग स्रोत तक पहुंच सकते हैं, है ना। अगर किसी को परामर्श देना हो किसी बात का, छात्र को, उनके माता-पिता को, कोई भी शिक्षा से संबंधित, व्यवसाय से संबंधित या कोई भी पर्सनल अगर निर्देश देना हो तो <clears throat> इसके माध्यम से दिया जा सकता है। फिर जो रिकॉर्ड करके रखा जाता है जो भी डेटा, वो छात्रों के शिक्षा के स्तर को बताता है, उनकी रुचियों को बताता है, ठीक है ना। तो परामर्शदाताओं के लिए ये बड़ी उपयोगी है। फिर शैक्षिक अनुसंधानों के लिए भी उपयोगी है कि जो शिक्षा के क्षेत्र में अनुसंधान करना चाहते हैं, खोज करना चाहते हैं, रिसर्च करना चाहते हैं, ये उनके लिए भी उपयोगी है, ठीक है। कि जो छात्रों की सहायता करती है किसके लिए, अनुसंधान, रिसर्च करने के लिए, ठीक है। तो उन्हें सूचना तकनीकी के संगठित स्रोतों से इस दिशा में अलग-अलग प्रकार की विश्वसनीय और उपयोगी सूचनाएं प्राप्त होती हैं, ठीक है ना। उनको इस दिशा में अलग-अलग प्रकार की उपयोगी सूचनाएं प्राप्त हो सकती हैं, किसको, जो शिक्षा के क्षेत्र में रिसर्च करना चाहते हैं, ये उनके लिए भी आईसीटी बड़ी महत्वपूर्ण है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं, है ना, लास्ट में आप लिख दोगे कि इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो सूचना एवं जो संप्रेषण तकनीकी है उसका शिक्षा के क्षेत्र में बड़ा महत्व है और ये हर प्रकार से विद्यार्थियों की, अध्यापक की और अन्य जो कर्मचारी हैं जो स्कूल के अंदर काम करते हैं उनकी सहायता करती है। ज्ञान का जो विस्फोट हो रहा है ना इस युग के अंदर, आईसीटी का विशेष महत्व है, ठीक है। आप इस तरह से लास्ट में जो है वो निष्कर्ष निकाल देना। कोई भी जो क्वेश्चन आप लिखते हो ना उसका एंड जरूर किया करो, लास्ट में ये जरूर लिखा करो कि इस प्रकार हम कह सकते हैं कि, उसके बाद में कंक्लूजन निकाल दिया करो, दो या तीन या चार लाइन का। प्रश्न को अधूरा मत छोड़ा करो। कई बच्चे क्या होते हैं, लिखते लिखते प्रश्न को अधूरा छोड़ देते हैं, चेक करने वाले को ये नहीं पता चलता कि जो प्रश्न है वो खत्म हो चुका है या आगे इसको लिखना था, इसका बीच में रह गया। तो लास्ट में हमेशा निकाला करो कि इस प्रकार हम कह सकते हैं, अतः कहा जा सकता है, निष्कर्ष रूप से हम कह सकते हैं, इस तरह की वर्डिंग को यूज किया करो, ठीक। तो आपका जो ये आईसीटी है ये कंप्लीट हो चुका है और इसके साथ ही जो आपकी थर्ड यूनिट है वो भी आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है ना। इसके साथ ही जो आपकी थर्ड यूनिट है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम आगे कौन सी यूनिट करेंगे, आगे हम फोर्थ यूनिट को स्टार्ट करेंगे। और इस ये जो आपका पेपर थर्ड है ना, इसके अंदर चार ही यूनिट है, तीन तो हम कर ही चुके, इतना तो कंप्लीट हो गया। अब हम आगे जो हमारी क्लास होगी, हमारा लेक्चर होगा, हम फोर्थ यूनिट को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक। तो मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में, आपके साथ फोर्थ यूनिट करवाऊंगी आपको। Thank you, धन्यवाद सभी का। जय हिंद, जय भारत।